चले एलेवेंथ ऑफ जुलाई 2021 रिजल्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, कौन किस पोजीशन पर आया है। तो उसके पहले हम लोग बात करेंगे पेपर के बारे में। तो पेपर देने के बाद सभी लोग समझ चुके होंगे कि पेपर जो था वो था तो वीक टेस्ट के नाम से ही, लेकिन वीक से इसमें कोई भी क्वेश्चन नहीं था। तो बहुत सारे लोगों का प्रदर्शन भी बहुत शानदार रहा है। वैसे एक चीज़ आप सभी लोगों को पता होगी जो बहुत टाइम से जुड़े हुए हैं मेरे साथ, लगातार Nexus GS से जुड़े हुए हैं, तो उन सभी लोगों को बहुत अच्छे से ये बात पता है कि कभी-कभी इस तरह के टेस्ट आपके हो जाते हैं रैंडम वाले, जिससे ये पता चल पाता है कि आप रिवाइज़ कितना करके चल रहे हो। वीक टेस्ट पे तो आप फोकस कर ही रहे हो, ओवरऑल कितना आप रिवाइज़ कर रहे हो चीज़ों को, जो आप लास्ट वीक की चीज़ें हो चुकी हैं उनको आप कितना रिकॉल कर रहे हो, उसके पहले की कितनी चीज़ें रिकॉल कर रहे हो। तो मेरा कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि आप कम से कम Nexus GS स्पेशल वाली कॉपी और करंट अफेयर्स वाली कॉपी लगातार रिकॉल करते रहा करिए। जैसे आज संडे था तो आज आपको ये सारी कॉपी जो है वो रिवीजन मारनी थी, रिवीजन करनी थी। और सबसे ज़्यादा जो आपको क्लास रिवाइज़ करनी है वो Nexus GS स्पेशल करनी है, क्योंकि उसमें बहुत करंट ओरिएंटेड डाटा जाता है आपके पास और वो अपडेट करने में ही सबसे ज़्यादा समय लगता है। ठीक है, तो प्रदर्शन बहुत लोगों का बहुत अच्छा रहा है, कुछ लोगों का अच्छा नहीं रहा है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके अंडर 16 मार्क्स भी हैं, तो बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो नए हैं, न्यू कमर्स हैं, तो उनके लिए तो परेशानी की ज़रूरत नहीं है। आपको लगेगा कि यार मेरे पहले ही टेस्ट में 12 नंबर आ गए, 10 नंबर आ गए, 5 नंबर आ गए और पेपर कहाँ से आ गया। तो अगर आपको 5 नंबर भी आए हैं तो कम से कम वो आपका एक धरोहर बोल सकते हैं कि आपने स्टार्टिंग बहुत अच्छे से की है, जो चीज़ें आपने पढ़ी नहीं उसमें भी आपका प्रदर्शन शानदार रहा है। एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है इस चीज़ से कि आपने चीज़ें पढ़ी नहीं थी उसके बावजूद आपके इतने अच्छे नंबर आ रहे हैं, इसका मतलब है उतना तो कम से कम आपको आ रहा है। ठीक है, और बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनके 20 में से 20 नंबर भी आए हैं। अभी रिजल्ट मैं अनाउंस करूंगा कौन किस पोजीशन पे है, लेकिन पहले ये बातें करना ज़रूरी था। और इन दिनों आप देख रहे होंगे कि आप में से ही कुछ लोगों के बैच मैंने चेंज किए हैं। ठीक है, तो बहुत सारे लोगों की चीज़ें मुझे समझ में कम आ रही थी, इसकी वजह से कुछ लोगों के बैच लगातार मैं चेंज कर रहा हूँ। और एक ही बैच में बहुत सारे बच्चे हो जाने के बाद दिक्कत ये हो रही थी कि समझ में नहीं आ पा रहा था कि कौन टेस्ट दे रहा है कुछ वाले और कौन कुछ वाले टेस्ट नहीं दे रहा, तो वो समझ में ही नहीं आ रहा था। तो अब वो थोड़ा सा समझ में आ पाएगा जब ऑलमोस्ट जितने भी बैच हैं उसमें सारे लोग, सारे बच्चे जो हैं वो ऑलमोस्ट बराबर होंगे। तो चलिए अब हम लोग रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं, कौन किस पोजीशन पे है। तो 20 में से 20 नंबर है रीता जी के, अमित यादव जी के, उमेश जी के, दिलशाद खान जी के। 19 मार्क्स पे हैं आशीष जी के, सोनी जी के और सतीश जी के।
एटीन पॉइंट फाइव नंबर पे आज कोई भी नहीं है। एटीन मार्क्स पे हैं शिवांश जी, सुमित झा जी, विवेक त्रिपाठी जी, नरेंद्र सिंह जी, आलोक जी, सुनील राणा जी, शिवम तिवारी जी, ज्योति जी और राहुल जी। 17.5 नंबर पे हैं प्रीतिपाल जी, अयाज जी, शशांक जी, सरिता यादव जी, राघवेंद्र जी, प्रीति जी, प्रीति गोयल जी, मनोज जी। इसके अलावा 17 मार्क्स पे हैं अभय जी, शीतल जी, अनिल गुप्ता जी, मोहित सिंह जी, अखिलेश जी, अश्वनी जी, निश्चय जी और सूरज जी। 16.5 नंबर हैं जितेंद्र शर्मा जी के, शेफाली जी के, आशीष जी के, माघवेंद्र जी के, अजीत सिंह जी के, आर्या जी के और चंदन जी के। 16 मार्क्स हैं संदीप जी के, रजत जी के, नरेंद्र यादव जी के, दीपक जी के, स्नेहा जी के, प्रभात जी के, आनंद जी के, खुशबू जी के, सृष्टि जी के और सोनिका जी के। ये आपका रिजल्ट रहा है जिसके टॉप 16 मार्क्स तक रहे हैं लोगों के नंबर। अगर किसी का मिस आउट हो गया, वैसे मिस आउट नहीं हो सकता है क्योंकि ऑलमोस्ट आपका कल 11 बजे पेपर हुआ था रात में और उसका रिज़ल्ट अब डिक्लेयर हो रहा है, ऑलमोस्ट आपका साढ़े ग्यारह बारह बजने के आसपास है। तो सबसे ज़्यादा जो टाइम लगता है वो इस चीज़ में कि पर्सनल जितने भी लोग हैं सभी लोगों को मैसेज करना होता है और मैसेज इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि एक कांटेक्ट आपसे बना रहे कि आपका प्रदर्शन जो है वो किस प्रकार से है। जब आप मैसेज करते हैं, जब आप ये बताते हैं कि मेरे 20 में से 18 नंबर हैं, 20 में से 20 नंबर हैं, 20 में से 4 नंबर हैं, तो उसी टाइम ड्यूरेशन में मैं एक सेकंड के लिए ही ऊपर स्क्रॉल कर लेता हूँ मैसेज इनबॉक्स को, तो मुझे ये समझ में आ जाता है कि लास्ट वीक आपके कितने नंबर थे। तो उससे ये समझ में आ जाता है कि चलिए कम से कम प्रदर्शन आपका अच्छा हो रहा है, नीचे जा रहा है या फिर किस प्रकार से जा रहा है। तो इसी वजह से आपको ये समझ में आता होगा कि ये कितना ज़रूरी है कि आप जो फुल टेस्ट हैं, अभी भी फुल टेस्ट अभी हुआ है आपका 9 बजे से 11 बजे के बीच में, बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आ चुके हैं उसके रिगार्डिंग। और जो हाईएस्ट हैं अभी तक के, अभी जितने भी लोगों ने कॉपी भेजी है उसमें अविनाश मिश्रा जी के हैं हाईएस्ट 121 क्वेश्चन सही हैं 140 क्वेश्चंस में। और अविनाश मिश्रा जी के बारे में एक चीज़ और आप लोगों को बताना चाहूँगा, मैक्सिमम लोग परिचित होंगे इनके नाम से। लगातार मेंस दे रहे हैं, मेंस क्वालिफाई नहीं हुआ है किसी रीजंस की वजह से, लगातार मेहनत कर रहे हैं और मैथ से इन्होंने नेट की परीक्षा पास कर रखी है। तो आज नहीं तो कल, देखिए परीक्षा तो पास होनी ही है, बस आपको मेहनत लगातार करते रहना है, झुकना नहीं है, डरना नहीं है और आगे बढ़ते रहना है। और ये हर एक व्यक्ति के लिए है। जितने लोग आपके बीच में से पास हो रहे हैं या फिर बोल सकते हैं कि नेक्स्ट स्टेप पे जा रहे हैं, सभी लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। हर एक पर्सन के लिए प्रीलिम्स की परीक्षा भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, मेंस की परीक्षा भी बहुत ज़रूरी होती है, इंटरव्यू का पड़ाव भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हर एक पड़ाव को आपको इंजॉय करके चलना है। ऐसा नहीं है कि ये बहुत हमें बर्डन लेके चलना है, यार नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, कैसे नहीं होगा। सिलेबस आपको पता है, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं ये आपको पता है, फोकस आपको करना है। बस समस्या ये होती है, मैक्सिमम लोगों के साथ मैंने देखा है ये चीज़, बहुत अधिक पढ़ने की कोशिश करते हैं और इसी वजह से क्लास में लगातार मैं एक चीज़ बहुत ज़्यादा बताता हूँ, बार-बार बताता हूँ कि आपको ये परीक्षा अगर क्वालिफाई करनी है तो सिर्फ और सिर्फ दो से तीन चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। रिवीजन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, बार-बार आपको रिवाइज करना है चीज़ों का। अपडेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। Current oriented GS, current oriented GS में का मतलब ये होता है कि आपको हर एक चीज़ नहीं पढ़ डालनी है करंट रिलेट करके, अदरवाइज आप हर एक चीज़ पढ़ डालेंगे। एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं देता हूँ, अभी हाल ही में पंचायत चुनाव हुए हैं, उससे रिलेटेड 100% क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। और इसका मतलब ये नहीं है कि आपके क्षेत्र से कौन पंचायत अध्यक्ष बना है वो क्वेश्चन पूछा जाएगा, नहीं, उससे कोई मतलब ही नहीं है। न्यूज़पेपर में अगर पूछा जा रहा है या आ रहा है कि पंचायत चुनाव में ये वो जितनी भी पार्टी से कौन अध्यक्ष बना क्या बना, उससे आपको कोई मतलब नहीं है। आपका जो क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आता है ये, ठीक है, और बहुत बेस क्वेश्चंस आते हैं। फिर आपको लगेगा हाँ यार ये तो मतलब हम लोगों ने पढ़ा था, शायद न्यूज़पेपर में यही चीज़ नहीं थी, बाकी सारी चीज़ें थी, ठीक है। तो कुल मिलाकर चीज़ें आप सभी लोग बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे। लगातार मेहनत करते रहिए और कल क्लास में मुलाकात होती है आप लोगों से। Thank you so much. और जिसने भी हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक होगा वो आपका इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप के लिए Nexus GS टेलीग्राम अगर आप गूगल पर भी लिखेंगे तो वहाँ से भी आपको लिंक प्रोवाइड हो जाएगा, बहुत आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इस एप्लीकेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन आपके फ़ोन में होना चाहिए तो Nexus GS को आप ज्वाइन कर ले जाएंगे। बहुत सारा डाटा जो है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा जाता है। बहुत सारा डाटा का मतलब ये होगा कि हर एक चीज़ आपको नहीं प्रोवाइड करा दी जाती है, बहुत लिमिटेड चीज़ है जिसमें हर एक चीज़ में हर एक पेज जो आपको भेजा जाएगा उसमें मार्कड होगा। अगर जो पेज इंपॉर्टेंट होगा पूरा का पूरा तो वो पूरा का पूरा भेज दिया जाएगा, उसमें कोई मार्क नहीं होगा। लेकिन जो भी ऐसी चीज़ें भेजी जाती हैं उसमें मार्क ज़रूर लगा होता है कि हाँ ये महत्वपूर्ण है। जैसे 20 जनजातियों की आपको लिस्ट भेजी गई तो आपको 20 में से 20 नहीं तैयार कर लेनी है, एक बार रीड कर लेना है 20 में से, और 20 में से सिर्फ 5 ही तैयार करनी होती हैं। तो ये तरीका होता है इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने का।
और जो पीसीएस की परीक्षा होती है वो कठिन परिश्रम से ज़्यादा बोल सकते हैं कि स्मार्ट स्ट्रैटेजी से आप इस परीक्षा को क्वालिफाई कर सकते हैं। अदरवाइज़ हर एक पर्सन या फिर हर एक घर से पीसीएस ऑफिसर ज़रूर निकल जाते हैं। आप देख सकते हैं अनुराग मिश्रा जी पिछले मुझे लग रहा है तीन से चार सालों से Nexus GS से जुड़े हुए हैं और फाइनली अब खंड शिक्षा अधिकारी में ट्वेंटी सेवन्थ रैंक के साथ सेलेक्ट हुए हैं। शीतल श्रीवास्तव जी लगातार 2017 से Nexus GS के साथ जुड़ी हुई हैं और उसके बाद अब जाके फाइनली जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के पद पर, खंड शिक्षा अधिकारी के पद पर चयनित हुई हैं 103 रैंक के साथ। संभव जैन जी लगातार इन्होंने मेहनत की और लगातार सिलेक्शंस पे सिलेक्शंस हुए जा रहे हैं। 2019 में इनका सिलेक्शन हुआ है नायब तहसीलदार के पद पर। 2020 इन्होंने इंटरव्यू फेस किया, वहाँ से सॉरी इंटरव्यू नहीं, मेंस इन्होंने लिखा था, मेंस में डिस्क्वालीफाइड हुए। 21 में होपफुली फिर से एसडीएम या फिर डिप्टी कलेक्टर के पद पर चयनित हो जाएंगे। सचिन यादव जी की स्टोरी होपफुली सभी लोगों को पता होगी जो Nexus GS से जुड़े हुए हैं। लगातार इन्होंने मेहनत की है और होपफुली इनका नाम बहुत जल्द फिर से आपको सुनाई पड़ेगा। वो किसी और रीज़न की वजह से, वो रीज़न मैं बहुत जल्द सभी लोगों को बताऊंगा। इसी वजह से इनका इंटरव्यू जो है वो अभी नहीं ले रहा हूं मैं, इसी वजह से इंटरव्यू आपको नहीं मिला है इनका। और जो प्रीवियस इनके इंटरव्यूज़ हैं वो Nexus GS के टेलीग्राम पर जब आप जाएंगे तो पिंड कमेंट में आपको इनका जो प्रीवियस बोल सकते हैं कि हमारे हम दोनों लोगों के बीच में जो बातें हुई हैं वो वहाँ पे दे दी गई हैं एज it is. उसमें ना कोई कट होता है ना कुछ होता है, वो एज it is आपको दे दिया जाता है जो भी कन्वर्सेशन होता है। और जब भी एग्जामिनेशन के बाद किसी का कॉल आता है, मुझे लगता है कि हाँ ये शेयर करने जैसी चीज़ें हैं, इससे मोटिवेट होंगे अगले पर्सन, तो ज़रूर आपको उसको प्रोवाइड करा दिया जाता है। खैर Nexus GS का टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको दे दिया गया है, उसको ज्वाइन कर लीजिए और अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन वहाँ से आपको मिलती रहेगी। यूपी पीसीएस प्रीलिम्स और समीक्षा अधिकारी प्रीलिम्स के लिए आपका जो नया बैच है उसके बारे में सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इसी टेलीग्राम चैनल पर, हमारे फेसबुक प्रोफाइल पर और यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड की जाती है और बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है इसी वीक में। डेट आपको पहले बता दी जाएगी। Thank you so much.